Hello, I am Rajesh Kumar and I welcome you all to the official YouTube channel of Entrepreneurship Cell School of Open Learning University of Delhi. और आज इस वीडियो में हम स्टार्टअप इंडिया लर्निंग प्रोग्राम के बारे में बात करने वाले हैं। इस प्रोग्राम के बेनिफिट क्या हैं, क्या आपको इसका सर्टिफिकेट मिलेगा, इसके फायदे क्या-क्या हैं, आप उस सर्टिफिकेट का कहां-कहां यूज कर सकते हैं, आपको किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है और ऐसी ही बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए। देखिए, स्टार्टअप इंडिया लर्निंग प्रोग्राम एक 4 वीक्स का फ्री प्रोग्राम है जो आप ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हैं। ये एक ऑनलाइन प्रोग्राम है जिसमें आपको बेसिक इंफॉर्मेशन दी जाती है स्टार्टअप आप किस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं। बोला इसमें यह जाता है कि ये बेसिक प्रोग्राम है, लेकिन इसमें आपको एक फुल फ्लेज इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है। आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन लगाने हैं, किस तरह से आप स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हैं, किस तरह से अपना अपना आइडिया आइडेंटिफाई कर सकते हैं, किस तरह से उसको स्केल कर सकते हैं, इन सभी चीजों की इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिलती है और कौन-कौन से लॉ फॉलो करने हैं आपको वो भी आपको उसमें देखने को मिलता है। यानी कि एक full fledge startup India learning programme आप इसको कह सकते हैं, लेकिन बोला जाता है कि ये एक सिर्फ बेसिक प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम के अंदर आपको एक सर्टिफिकेट भी देखने को मिलता है। जब आप पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जो आपको अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा होगा। ये मेरा सर्टिफिकेट है क्योंकि मैंने भी ये वाला कोर्स कर रखा है और आप भी ये वाला कोर्स करके इसको अपने करिकुलम बिठाए अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हैं, ताकि आप कहीं अगर जॉब वगैरह पे भी जा रहे हैं तो आप इस कोर्स के बलबूते पे अपनी जॉब ले सकते हैं। इस कोर्स की वजह से आपको बहुत ज्यादा एक एज मिलेगा अपने कॉम्पिटिटर के मुकाबले, क्योंकि आपने एक कोर्स कर रखा है जो उस व्यक्ति ने नहीं कर रखा है, तो यहाँ पे आपको एक कॉम्पिटिटिव एज देखने को भी मिलता है। इस प्रोग्राम का दूसरा बेनिफिट ये है कि इसमें बहुत सारे असाइनमेंट आपको देखने को मिलते हैं। उस वो असाइनमेंट आपके प्लान से रिलेटेड होते हैं। आपका जो भी प्लान है आप उसके बारे में आपको उनको इन्फॉर्मेशन देते रहिए और आखिरी में आपको एक फुल फ्लेज एक पीडीएफ फाइल देखने को मिलती है जहां पे आपको अपने प्लान के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी। मैं अभी आपको इसके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में लेके जाऊंगा और वहां पे मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके दो बेनिफिट जो हैं, यानी कि एक को सर्टिफिकेट और दूसरा जो आपका प्लान है वो आपको पूरा पीडीएफ फॉर्म में यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि Upgrad द्वारा आपको मिलता है। यानी कि एक बहुत ही हाईली क्वालिफाइड जो एक इंस्टीट्यूशन है, इसको द्वारा आपको एक पूरा पीडीएफ देखने को मिलता है जहां से आप अपने प्लान की स्टार्टिंग कर सकते हैं। मैं आपको रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पे लेके चल रहा हूं और वहीं पे मैं आपको इस पूरे प्रोग्राम की इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो चलिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पे चलते हैं और वहां पे मैं इसको आपको पूरी इंफॉर्मेशन देता हूं।
जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया था उस पर क्लिक करने के बाद आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, register now English, register now Hindi. तो आप दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी लर्निंग को स्टार्ट कर सकते हैं। मैंने किसी एक ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्म आता है जिसमें आपको फर्स्ट नेम, सेकंड नेम, अपना जेंडर, इंग्लिश, हिंदी किस लैंग्वेज में आप सीखना चाहते हैं, उसके बाद अपना phone number, email ID, password के बाद यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन को क्लिक करना होता है, एक्सेप्ट करना होता है और उसके बाद आप साइन अप हो जाते हैं। इतना छोटा सा फॉर्म है, इसलिए आपको फॉर्म भरना है। मैं ये फॉर्म भरने के बाद आपको मिलता हूँ और बताता हूँ कि आपको किस तरह से आगे का इंटरफेस है, आगे क्या-क्या देखने को मिलता है। तो मैंने ये साइन अप पे क्लिक कर दिया है और साइन अप पे क्लिक करने के बाद जो आपके, अ, सबके सबसे ऊपर आपकी स्क्रीन पे ये खुल के आता है, इसको भी आपको ओके कर देना है और एक्सेप्ट एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है।
अब आपको दो प्रोग्राम देखने को मिल जाते हैं, एक तो startup India learning programme English में, एक हिंदी में। अगर आप हिंदी में सीखना चाहते हैं तो आप हिंदी में कर सकते हैं, इंग्लिश में सीखना चाहते हैं तो आप इंग्लिश में कर सकते हैं। मैंने किसी एक पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है, जहाँ पे ये आपको पूरा टूर करवाता है इस वेबसाइट का। तो अगर आपको वेबसाइट के बारे में कुछ भी नहीं पता है तो भी आप नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करते करते आप इस पूरे प्रोग्राम को देख सकते हैं। यहाँ पे एक आपको वीडियो भी देखने को मिल रही होगी, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो ये पूरा नेक्स्ट नेक्स्ट करते करते ही आपको पूरे वेबसाइट पे लेके जाएगा, पूरा उसका इंटरफेस दिखाएगा, कहाँ कहाँ कौन से टैब हैं, कहाँ डिस्कशन टैब है, कहाँ आप अपना लर्निंग प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं, कहाँ आपकी प्रोफाइल है, ये पूरे आपको सीक्वेंस वाइज सारी चीज़ें दिखाएगा। तो आपको कहीं इधर उधर भटकने की भी ज़रूरत नहीं है। आप देखिए यहाँ पे आप आ गए हैं। सबसे पहले आपको इसका थोड़ा स्क्रॉल करना है और नीचे जाना है और नीचे दो पेंडिंग असाइनमेंट, क्योंकि दो पेंडिंग इसलिए है क्योंकि आप स्टार्टअप इंडिया लर्निंग प्रोग्राम आपने अभी स्टार्ट किया है और अभी आपने कोई भी चीज़ें नहीं करी हैं। तो यहाँ पे देखिए दो चीज़ें पेंडिंग है। ये स्टार्टअप इंडिया लर्निंग प्रोग्राम के पहले चैप्टर है, वो आपको कंप्लीट करनी है। इसमें टोटल सेवन है और सातवें में से सात में से ये दो हैं, ये पहले ही चैप्टर के दो पार्ट है। तो मैंने पहले वाले पे क्लिक कर दिया है। आप बिना वीडियोस देखे, बिना असाइनमेंट करे आगे नहीं बढ़ पाएंगे, आपको ये वीडियोस देखनी ही पड़ेगी। दूसरी बात, इसमें असाइनमेंट भी आता है जिसमें आपको कुछ भरना होता है। मान लीजिए आपका कोई आइडिया है तो आपको आइडिया से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भरनी होती है, और अगर आपके पास कोई आइडिया नहीं है, आपके पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है जो आप उसमें दे सकें, तो आप उसमें एन ए, नील या वन टू थ्री या ए बी सी ऐसा कुछ लिख के उसको प्रोसीड कर सकते हैं ताकि आप इस कोर्स को अच्छी तरह से कंप्लीट कर लें। मैंने एक ये वीडियो देख ली है। वीडियो देखने के बाद यहाँ पे एक टाइप फॉर्म आ रहा होगा, वो टाइप फॉर्म आपको फिल करना है। ये टाइप फॉर्म आपकी ईमेल आईडी पे भी आएगा, आपको वो भी फिल करना है। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है स्टार्ट फॉर्म, और ये पूरा फॉर्म जो है ये मुझे फिलअप करना है। मैं पूरा फॉर्म में बताता हूँ आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती है। आपको ईमेल आईडी भरनी है अपनी, एक वैलिड ईमेल आईडी भरिए तभी आपको सर्टिफिकेट वगैरह मिल पाएंगे। यहाँ पे अपनी एज, यहाँ पे आपकी सिटी, कि सिटी से यहाँ पे अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वो भी हाईएस्ट वाली जो अभी आपने लेटेस्ट में करी हुई है। उसके बाद आपकी आपका कॉलेज का नाम भरना है, जैसे कि आप एस ओ एल से हैं तो school of open learning Delhi university, ये आप भर सकते हैं इसके अंदर। उसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें इसमें कर सकते हैं, जैसे कि आप, अ, डिग्री की स्पेशलाइजेशन भर सकते हैं, अपना वर्क एक्सपीरियंस अगर आप पास है तो आप वर्क एक्सपीरियंस भी लिख सकते हैं। यहाँ पे आपका स्टार्टअप आइडिया है या नहीं ये भी डालना है आपको, ठीक है। आपको आप किस लिए ये प्रोग्राम करना चाहते हैं तो ये और बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं आपको, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको उसके दो बेनिफिट देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि मैंने बताया था कि आपको एक सर्टिफिकेट देखने को मिलेगा जिसको आप अपने करिकुलम विटाए और रेज्यूम में लिख सकते हैं। दूसरा, अपग्रेड का आपको एक पूरा प्लान जो होता है, पूरा प्लान कैनवास, जो भी आपने प्लान के बारे में अपनी इंफॉर्मेशन दी होगी इस कोर्स के दौरान असाइनमेंट के रूप में, तो वो आपको एक फुल फ्लैज पीडीएफ के रूप में मिल जाएगा। मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया है। नेक्स्ट पे यहाँ पे एक वीडियो देखने को मिल रही है, मैं ये पूरी वीडियो देखूंगा तभी मैं आगे प्रोसीड कर पाऊंगा। मैं पूरी वीडियो देखता हूँ और मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो आपको दिखाता हूँ कि ये पूरा मैंने कोर्स का एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। देखिए ये मैं पूरी वीडियो देखता हूँ और पूरी वीडियो देखने के बाद मैं अब नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद मैं ये नेक्स्ट पे मैंने अभी क्लिक किया है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये जो लेवल है ये ख़त्म हो जाएगा। किस, कौन से लेवल पे ख़त्म होगा? ये लेवल ख़त्म होगा जब ये पूरी वीडियो ख़त्म हो जाएगी। सारी वीडियोस आपको देखनी है। असाइनमेंट जैसे मैंने बताया कि आपको वन टू थ्री भी लिख सकते हैं अगर आपका कोई Startup आइडिया नहीं है या ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। देखिए ये पूरी वीडियो मैंने देख ली है। वीडियो देखने के बाद यहाँ पे मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखिए पूरा ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया, यानी कि जो पहला चैप्टर था वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। अपना फीडबैक वगैरह आप इसमें लिख सकते हैं और यहाँ पे आप जाके देखेंगे तो पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया है। अब थोड़ा मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ, देखिए यहाँ पे ये पूरा एक चैप्टर जो है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया। ऐसे सात चैप्टर्स के अंदर है, तो आपको सातों के साथ कंप्लीट करने हैं। बहुत ही आसान है, आप बहुत ही आसानी से इसमें सर्टिफिकेट ले सकते हैं और सीख सकते हैं। बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को।
आई होप आपने पूरी वीडियो देख ली है और अब आपको पता चल चुका है कि आपको startup India लर्निंग प्रोग्राम किस तरह से कंप्लीट करना है। अगर अभी भी आपके कोई डाउट है तो आप नीचे COMMENT बॉक्स में लिख सकते हैं। आप अपना फीडबैक, अपने COMMENT COMMENT बॉक्स में जरूर लिखिए। उसके बाद आप चैनल को SUBSCRIBE जरूर करिए, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट हम इस entrepreneurship cell school of open learning university of Delhi के चैनल पे लाते रहते हैं। यहां तक वीडियो देखने का आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.